नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब? तो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में जानेंगे आप लोगों का बहुत अधिक महत्वपूर्ण जो प्रश्न है वो आए हुए हैं, सभी का उत्तर एक एक करके हम जान लेते हैं। आप लोगों ने पूछा है पितृपक्ष से जुड़े ये सवाल है कि दीदी बालों में कंघी सुहागन महिलाएं कर सकती हैं, बाल धो सकती हैं, साबुन लगा सकती हैं, नया जितिया खरीद सकती हैं। इसी प्रकार के बहुत सारे आप लोग के मन में संदेह चल रहे हैं, डाउट्स चल रहे हैं। सभी डाउट्स आज मैं क्लियर करूंगी, आपके सभी प्रश्नों का उत्तर दूंगी। तो चलिए फटाफट से सभी प्रश्नों के उत्तर हम जान लेते हैं। तो ध्यान से वीडियो को सुन लीजिएगा कि फिर बाद में आप लोगों को पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी, न कमेंट करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं कि कल से हमारा पितृपक्ष जो है प्रारंभ हो रहा है। हर चीज के लिए मैं वीडियो डाल चुकी हूं, ध्यान से एक एक बातें आप लोग सुन लीजिएगा कि आपके द्वारा किसी भी प्रकार की गलती ना हो, पितृ जो है हमसे जो है नाखुश ना हो। आप लोग ध्यान से सभी वीडियो के नियम विधि जान लीजिएगा, ठीक है, समय निकाल कर सुन लीजिएगा। तो इस वीडियो में बता दूं कि पितृपक्ष कल से प्रारंभ हो रहा है, दिन शुक्रवार से 29 सितंबर को भाद्र पूर्णिमा के साथ, भादों की पूर्णिमा के साथ हमारा पितृपक्ष जो है प्रारंभ होता है और आश्विन माह के अमावस्या के दिन समाप्त होता है। तो 29 से शुरू होगा और 14 अक्टूबर को जो है समाप्त हो जाएगा। क्लियर हो गया, इसमें भी बता दी, हमेशा से बता रही हूँ फिर भी बता दी। तो सबसे पहला आप लोग का सवाल है कि दीदी इस पितृपक्ष के दौरान 15 दिनों में बालों में कंघी कर सकते हैं? तो जी देखिए, अगर आपके घर नहीं किया जाता है, मैं किसी को मना नहीं करूंगी, ना अपने पे मैं रिस्क लूंगी। तो किसी हर घर के देखिए नियम अलग है, बातों को थोड़ा सा समझिएगा। बहुत सारे लोग हैं कि नहीं करते हैं, लेकिन मान लीजिए आजकल के ज़माने में नई नई लड़कियां हैं, वर्किंग हैं, बाहर इधर उधर अपने काम पे जाती हैं, सभी काम काजी हैं, तो मान लीजिए कि आप कंघी नहीं कीजिएगा तो आप कैसे बाहर जाइएगा? तो बालों में आप कंघी कर सकते हैं, इतना बचाने की जरूरत नहीं है। लेकिन मान लीजिए कि आपके घर एकदम नियम है कि नहीं करनी है तो मत कीजिएगा, ठीक है, नियम के खिलाफ मत जाइएगा, लेकिन ऐसे आप कंघी कर सकते हैं। दूसरा आप लोग का सवाल है कि दीदी पितृ पक्ष के दौरान बहुत सारे कमेंट्स आए थे, तो सोची कि वीडियो बना दूं। अभी मैं कमेंट्स दे रही थी इस वीडियो पे जाके जो सुबह में डाली थी, तो आप लोग के कमेंट्स आए थे, ऐसे बता चुकी हूँ फिर भी बता दूं कि दीदी बाल धो सकते हैं? तो जी आप लोग बाल धो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 15 दिन तक हर आदमी इस गर्मी में नहीं बचाएगा, लेकिन अगर आपके यहाँ नहीं धोया जाता है तो मत धोइएगा, लेकिन बाल धो सकते हैं। इतना आजकल के ज़माने में लोग नहीं बचा पाएंगे, क्योंकि आजकल ज़माने में केवल घर में नहीं रहना है, लोग जो है बाहर जाते हैं, जॉब करते हैं, तो इतना दिन कैसे रहेंगे घर में? वैसे मतलब किसी भी रूप में तो लोग नहीं रह सकते हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा, बाल धो सकते हैं। तीसरा नियम क्या है कि दीदी हमारा सिर बहुत दर्द करता है। इंस्टाग्राम पे भी आप लोगों का बहुत सारा सवाल आया है, तो हमारा सिर दर्द करता है तो क्या तेल नहीं लगाया जाता है? किसी ने कहा है कि बालों में तेल नहीं लगाया जाता, तो नहीं है, इस प्रकार की बात नहीं है। अगर आपको कोई असुविधा है, कुछ परेशानी है, कुछ प्रॉब्लम है तो आप तेल लगा सकते हैं। किसी के कहने सुनने में देखिए, मैं आपको मना नहीं करूंगी कि ये वीडियो देखिए, वो वीडियो देखिए, उनका देखिए, मत देखिए। जो वीडियो में उल्टा सीधा आप लोगों को अगर कुछ सुनने को मिलता है तो ठीक उसी आदमी से आप लोग पूछ लीजिए उसका निवारण। ऐसे तो लोग कमेंट का रिप्लाई बहुत कम ही देते हैं, लेकिन फिर भी पूछ लीजिए जहाँ से भी आप सुनते हैं, जिनके वीडियो के द्वारा, क्योंकि उल्टा सीधा आप लोग सुन के फिर मुझसे पूछते हैं, फिर मैं बोलूँगी तो फिर लोगों को बुरा लगेगा। उससे अच्छा है कि आप लोग जो है, ऐसा कुछ नियम नहीं है कि बालों में तेल नहीं लगाते हैं। जो वीडियो जहां आपको डर लगता है कुछ ऐसा वर्ड पढ़ने में, देखने में, सुनने में, तो ऐसे वीडियो को आप लोग छुइए ही मत ना, देखिए ही मत कि मन में भ्रम पैदा हो, देखिए ही मत कीजिए। तो अब तब आप लोगों का दिल दिमाग ठंडा रहेगा, शांत रहेगा। क्योंकि आप कहीं से और सुन के आते हैं, फिर आप लोग मुझसे पूछती हैं तो मैं भी बोलूँगी तो फिर वीडियो वाले को दुख लगेगा। तो इससे अच्छा कि जहां आप उल्टे सीधे वर्ड पढ़ रहे हैं उस वीडियो को आप लोग खोलिए ही मत कि आपके दिल दिमाग में गलत फहमी पैदा हो। तो ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें तेल नहीं लगाते। सिर दर्द करेगा तो क्या तेल नहीं लगा सकते? एकदम लगा सकते हैं, तो आप लोग लगा सकते हैं। अगला आप लोग का सवाल क्या है कि दीदी साबुन लगा सकते हैं कपड़े में या अपने शरीर में सोप लगा सकते हैं? बिल्कुल लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नियम नहीं है। अगर आपकी सास बोले कि नहीं लगाना है तो आप मत लगाइएगा। बड़े बुजुर्ग अगर मना करते कि हमारे यहाँ पितृपक्ष में नहीं लगाया जाता तो मत लगाइएगा, लेकिन ऐसा कुछ मना ही नहीं है, इतना आजकल के ज़माने में लोग नहीं बचाते हैं। अगला आप लोग का सवाल है कि दीदी नया जीतिया, क्या नया जीतिया हम खरीद सकते हैं अपने बच्चे के लिए? इस साल मलमास लगा था और पितृपक्ष के दौरान ऑर्डर दिए हैं तो बन के आएगा तो ले सकते हैं, बदल सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। जीतिया का जो व्रत है पितृपक्ष में ही पड़ता है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नया गहना कपड़ा खुद के लिए, मतलब श्रृंगार वाली चीज़ें वगैरह ना खरीदें, कुछ ऐसी चीज़ें मतलब गाड़ी, वाहन, जमीन जो कि मैं बता चुकी हूँ, ऐसो आराम वाली चीज़ें ना खरीदें। लेकिन जीतिया तो बच्चे के लिए वो उसका सुहाग है ना, वो चीज़ आप बनवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को पक्का लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत अधिक हिम्मत मिलती है। ठीक है, तो सवाल है दीदी सिंदूर लगा सकते हैं? तो जी मैं बताई हूँ, पीला सिंदूर मत लगाइएगा, केवल जीतिया के दिन आप लोग पीला सिंदूर लगा सकते हैं। जीतिया के लिए नई साड़ी जिनके यहाँ पहना पहना जाता है वो ले सकते हैं। तो जीतिया के दिन केवल पीला सिंदूर लगाइएगा, बाकी दिन आप लाल सिंदूर लगाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अभी टेंशन फ्री हो गए। सिंदूर के लिए तो बता चुकी थी, लेकिन ये सभी चीज़ें कंघी करना, बाल धोना, तेल लगाना, ये मैं नहीं बताई थी तो वो भी बता दी। अब आप लोग किसी भी प्रकार का टेंशन मत लीजिएगा, जैसे नॉर्मल लाइफ जीती है वही जी जीना है। केवल आपको शैम्पूज कहीं उकसाने भड़काने पे लोगों के ना जाएं, ध्यान से रहिए।
चुपचाप से नियम विधि से शुद्ध सात्विक भोजन करनी है। पितरों के लिए जब भोजन बन जाता है तो पहला भोजन निकाल कर रख दीजिए, रात को या सुबह में पशु पक्षियों को खिला दीजिए। और जो है आप जिनको पानी देना है वो पानी दे सकते हैं, जिनको नहीं देना है सब कुछ मैं वीडियो डिटेल में डाल चुकी हूँ, अब फिर इसमें नहीं बताऊंगी किनको देना है किनको नहीं देना है, मैं सबके लिए मतलब सब कुछ बता चुकी हूँ, ठीक है। अगली चीज़ क्या है कि दीदी बृहस्पतिवार का व्रत क्या पितृपक्ष के दौरान कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आप जिस प्रकार से बृहस्पति भगवान की पूजा करती हैं, सभी विधि विधान व्रत उसी प्रकार से आपको करनी है और चिंता नहीं करनी है। तो जो कर रही हैं, जो मंगलवार का व्रत कर रही हैं, जो बृहस्पतिवार का व्रत कर रही हैं, जो प्रदोष व्रत कर रही हैं, सभी व्रत आपको करने हैं। केवल पितृपक्ष में ध्यान रखनी है, नया व्रत की शुरुआत नहीं करनी है। तो ऐसे तो मलमास इस साल था तो ऐसे ही हम नया व्रत नहीं उठाएंगे, ठीक है। सारी बातें क्लियर हो गई। अब तो सारे डाउट्स आप लोगों को क्लियर कर दिए, ऐसे मैं रिप्लाई दे चुकी हूँ, फिर भी ये वीडियो आप लोगों के लिए बना दी। कोशिश कीजिएगा अगर कोई मांगता है तो उसको शेयर भी कर सकते हैं कि उनके भी दिल दिमाग से टेंशन दूर हो जाएगा। तो आशा करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए।